मूवी का स्टार्ट ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की शुरुआत में लंदन की एक कंस्ट्रक्शन साइट से होता है, जहां इंजीनियर्स टनल में खुदाई कर रहे हैं। क्वीन कंस्ट्रक्शन साइट पर अपनी मॉम कैरन से मिलने आता है। कैरन सब वर्कर्स की इंचार्ज है। क्वीन और कैरन बात कर रहे होते हैं, तभी एक वर्कर उसे बुलाने आता है और वो उसके साथ चली जाती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं एक वर्कर दीवार में होल करता है, लेकिन वो जगह अंदर से बिल्कुल खोखली है। उसे लगता है इस टनल में काम करना बेवकूफी है, इसलिए वो कैरन को कोसने लग जाता है। क्वीन उसकी बातें सुन लेता है और उसे कहता है वो कैरन को इसलिए बुरा कह रहा है क्योंकि उसे होल में जाने से डर लग रहा है। वो वर्कर क्वीन को टॉर्च देते हुए कहता है अगर वो इतना ब्रेव है तो खुद होल में चला जाए, और क्वीन उसे टॉर्च लेते हुए होल में चला जाता है। होल में जाते ही क्वीन को चट्टान जैसी चीज नजर आती है। वो उसको छूने लगता है, तभी उसके करीब ऊपर से आग गिरती है। क्वीन जब ऊपर देखता है तो उसे एक ड्रैगन नजर आता है, यानी जिसे वो चट्टान समझ के छू रहा था वो ड्रैगन का शरीर था। उस ड्रैगन ने कई सालों से खुद को हाइबरनेशन में रखा हुआ था और अब उस जगह खुदाई करने और क्वीन के हाथ लगाने से वो जाग गया था। ड्रैगन क्वीन पर अपने मुंह से लिक्विड फेंकता है और क्वीन डरते हुए कैरन के पास भाग जाता है। क्वीन की आंखें लिक्विड की वजह से लाल हो जाती हैं। वो कैरन को बताता है उसने होल में अजीब सी चीज देखी है। कैरन को वर्कर्स को वहाँ से निकलने के लिए कहती है और क्वीन की आंखें वॉश करने लगती है। को वर्कर्स कैरन की बात नहीं सुनते और होल के बाहर काम करने लग जाते हैं। तभी वो ड्रैगन बाहर आ जाता है और उन दोनों पर आग फेंक देता है। वो आग तेजी से फैलने लगती है। कैरन क्वीन को लिफ्ट में ले जाती है, लेकिन ड्रैगन उन पर अटैक कर देता है। कैरन क्वीन को प्रोटेक्ट करते हुए मर जाती है। इस पूरे हादसे में क्वीन के अलावा सबकी डेथ हो जाती है। इस एक्सीडेंट के बाद सब ड्रैगन्स आजाद हो जाते हैं। साइंटिस्ट के research के अकॉर्डिंग इन्हीं ड्रैगन्स ने डायनासोर्स का खात्मा किया था और फिर खुद को हाइबरनेट कर लिया था ताकि जब दुनिया में दोबारा लिविंग स्पीशीज आए तो वो उन्हें खा के जिंदा रह सकें। 2010 में इंसानों ने इन ड्रैगन्स को खत्म करने की बहुत कोशिश की, लेकिन ड्रैगन्स ने सबको जला के राख कर दिया और 2020 तक इंसानों की तादाद बहुत कम हो गई। क्वीन जो अब बड़ा हो चुका है, कुछ लोगों के साथ एक पुराने किले में रहता है और सबका इंचार्ज है। इन हालात में इंसानों का सबसे बड़ा मसला खाने की कमी है, इसलिए एक आदमी एडी अपने बच्चों और कुछ लोगों के साथ फसल काटने जाना चाहता है। क्वीन उसे रोकते हुए कहता है फल और सब्जियां अभी तैयार नहीं हैं, अगर उन्होंने फसल तैयार होने से पहले काट ली तो अगली बार उन्हें उगाने में बहुत परेशानी होगी। लेकिन एडी कहता है वो भूख की वजह से अपनी पत्नी और एक बच्चे को खो चुका है, वो अपने बाकी परिवार को नहीं खो सकता।
जिस पर क्वीन का फ्रेंड और को इंचार्ज क्रीडी उसे कहता है, अगर वो किले से बाहर गया तो किले का दरवाज़ा उसके लिए दोबारा नहीं खुलेगा। क्वीन एडी से जीप की कीज ले लेता है। क्वीन और क्रीडी रात को बच्चों के लिए ड्रामा प्ले करते हैं और सोने से पहले उन्हें प्रे करवाते हैं। अर्ली मॉर्निंग एडी जीप की कीज चुरा लेता है और कुछ लोगों के साथ फ़सल तोड़ने चला जाता है। तभी गार्ड्स को ड्रैगन्स के करीब आने का पता चलता है और वो अलार्म बजाते हुए सबको अलर्ट करते हैं। एक लड़की क्वीन को बताती है कि एडी कुछ लोगों के साथ फील्ड्स में चला गया है। क्वीन क्रीडी को एक ऑर्फन बॉय जेरेड के साथ सबको बचाने के लिए निकल जाता है। फील्ड्स में ड्रैगन एक आदमी को खा लेता है और बाकी सब पर आग बरसाने लगता है, जिसकी वजह से सारी फ़सल राख हो जाती है। इससे पहले ड्रैगन उन लोगों को भी जला दे, क्वीन क्रीडी और जेरेड के साथ वहाँ पहुँच जाता है, लेकिन वहाँ से भागते हुए ड्रैगन एडी के बेटे डेवॉन को जला देता है। क्वीन को डेवॉन की मौत का बहुत अफसोस होता है। क्रीडी उसे समझाता है कि डेवॉन की मौत एडी की गलती की वजह से हुई है, जिस पर क्वीन उसे कहता है, एक पिता अपने बच्चों को भूख से मरते हुए नहीं देख सकता। एडी ऐसा करने पर मजबूर था। कुछ देर बाद आर्म्ड अमेरिकन का एक ग्रुप किले के करीब आता है। सब लोग प्रोटेक्शन के लिए अलर्ट होते हैं। तभी ग्रुप का लीडर वैन जैन चिल्लाते हुए कहता है, वो किले के लीडर से बात करना चाहता है। क्वीन उससे बात करने जाता है। वैन जैन उसे बताता है, वो सब फौजी ड्रैगन शिकारी हैं और ड्रैगन्स को पकड़ते हुए यहाँ तक आए हैं। उन्हें रहने के लिए सेफ़ शेल्टर चाहिए, इसीलिए वो किले में रहना चाहते हैं। लेकिन क्वीन वैन जैन को किले में नहीं रखना चाहता, क्योंकि उसे लगता है वो सब लुटेरे हैं। वैन जैन क्वीन के डाउट्स क्लियर करने के लिए ड्रैगन का एक दांत दिखाते हुए बताता है, वो ड्रैगन्स की एक कमज़ोरी जानता है कि ड्रैगन्स को शाम के वक्त नज़र नहीं आता और उनका ग्रुप शाम के वक्त ही ड्रैगन्स का शिकार करता है। क्वीन को वैन जैन पर यकीन होने लगता है, इसलिए वो उसे किले में रुकने की इजाज़त दे देता है। ग्रुप के पास टू टैंक्स और एक हेलीकॉप्टर होता है। वैन जैन हेलीकॉप्टर के पायलट एलेक्स को क्रीडी और क्वीन से मिलवाता है। क्वीन को एलेक्स बहुत पसंद आती है। किचन में काम करते हुए एलेक्स क्वीन के पास आती है और जेरेड को देखते हुए उसे पूछती है, क्या वह उसका बेटा है? क्वीन उसे बताता है कि जेरेड उसे एक नदी में मिला था, तब वो तीन साल का था और अपनी मॉम की डेड बॉडी के पास बैठ के रो रहा था। वो उसे अपने साथ ले आया और अब वो उसके बेटे की तरह है। इसी दौरान उन्हें ड्रैगन के आने की आवाज़ें सुनाई देती हैं और सब उसे मारने के लिए निकल जाते हैं। एलेक्स तीन लड़कों के साथ हेलीकॉप्टर में ड्रैगन को ट्रैप करने जाती है और वैन जैन के कहने पर थ्री बाइकर्स ड्रैगन के व्यू के लिए एक मशीन तीन अलग जगह पर लगाने जाते हैं। क्वीन ये सब दूरबीन से देखता है और फ़ोन पे गार्ड से सिचुएशन पूछता है।
वो उसे बताता है, अभी तक टू बाइकर्स मशीन लगा पाए हैं। तीसरी मशीन ना लगने की वजह से एलेक्स ड्रैगन को नहीं देख पा रही। क्वीन अपने घोड़े पर उस तीसरे बाइकर के पीछे जाता है और देखता है कि ड्रैगन ने उसे मार दिया है। क्वीन वो मशीन फिक्स करता है, जिसकी हेल्प से एलेक्स को ड्रैगन नज़र आने लगता है। उसी टाइम ड्रैगन हेलीकॉप्टर पर अटैक कर देता है। एक आदमी उसका ध्यान हटाने के लिए हेलीकॉप्टर से जंप करता है। ड्रैगन उसके पीछे जाता है। तभी बाकी दो आदमी जंप करते हुए ड्रैगन पर जाल फेंकते हैं, लेकिन ड्रैगन जाल तोड़ देता है और उनमें से एक को खा लेता है और दूसरा नीचे गिरने की वजह से मर जाता है। क्वीन उस आदमी के पास पहुँचता है जो नीचे गिरने की वजह से मर गया था और उसके रेडियो से वैन जैन को इन्फॉर्म करता है कि उस आदमी की डेथ हो गई है। वैन जैन अपने इतने आदमियों के मरने की वजह से बहुत गुस्से में आ जाता है और क्वीन से ड्रैगन को ट्रैप करते हुए उसके करीब लाने का कहता है। क्वीन घोड़े पे सवार होते हुए ड्रैगन को अपने पीछे भगाता है और वैन जैन के सामने ले जाता है। वैन जैन ड्रैगन के करीब आते ही एक ब्लास्ट करता है और ड्रैगन मर जाता है। किले के सब लोग ड्रैगन के मरने पर जश्न मनाने लगते हैं। तभी वैन जैन अपने ग्रुप के साथ वहाँ आता है। उन्हें सबका सेलिब्रेट करना बिल्कुल पसंद नहीं आता, क्योंकि उनके तीन आदमी उस ड्रैगन को मारते हुए मारे गए थे। वैन जैन और एलेक्स क्वीन को बताते हैं, वो अब तक 200 ड्रैगन्स को मार चुके हैं, लेकिन वो सब फीमेल्स थी और उन पर research करने के बाद उन्हें पता चला कि दुनिया में सिर्फ़ एक ही मेल ड्रैगन है जो लंदन में है। अगर वो उसको मार देंगे तो दुनिया से ड्रैगन्स का खात्मा हो जाएगा। वैन जैन क्वीन की हेल्प माँगता है। क्वीन को शक होता है कि मेल ड्रैगन वही ड्रैगन है जिसने कैरन को मारा था, लेकिन वो लंदन नहीं जाना चाहता क्योंकि लंदन ड्रैगन्स का घर है और मेल ड्रैगन लंदन पहुँचते ही उन्हें मार देगा। वैन जैन को उसके इनकार करने से बहुत गुस्सा आता है और वह किले के लोगों को अपने साथ आने के लिए भड़काने लगता है। क्वीन जब देखता है वैन जैन उसके लोगों को लंदन जाने के लिए बहका रहा है तो वो बहुत गुस्से में आ जाता है और वैन जैन को मारने लगता है। उन दोनों की लड़ाई हो जाती है। क्रीडी और बाकी सब उन्हें लड़ने से रोकते हैं। एलेक्स को क्वीन के जख्म देख के बहुत बुरा लगता है। वो उसे एंटीसेप्टिक देती है और वहाँ से चली जाती है। क्वीन के कुछ लोग वैन जैन के ग्रुप के साथ लंदन जाने के लिए निकलते हैं। लंदन पहुँचते ही मेल ड्रैगन वैन जैन और उसकी टीम पर अटैक कर देता है और एक ही बार आग उगलते हुए सबको जला के राख कर देता है। वैन जैन और एक आदमी साइड में गिरने की वजह से बच जाते हैं और एलेक्स हेलीकॉप्टर में होने की वजह से सेफ़ रहती है। एलेक्स वैन जैन के पास आती है, जो इमोशनल होते हुए उसे बताता है, मेल ड्रैगन ने सब लोगों को जला दिया है और अब वो किले की तरफ़ जा रहा है।
दूसरी तरफ मेल ड्रैगन किले पर हमला कर देता है। क्रीडी और क्वीन बच्चों को बंकर में ले जाते हैं, लेकिन अभी कुछ लोग बाहर होते हैं। क्रीडी क्वीन से कहता है वो बाकी सबको मरने के लिए नहीं छोड़ सकता, इसलिए वो उन्हें बचाने बाहर जाता है। लेकिन क्रीडी के बाहर जाते ही ड्रैगन बंकर के बाहर आग फेंक देता है और क्रीडी सबको बचाने के लिए बंकर का दरवाजा बंद कर देता है और खुद आग में झुलस जाता है। क्वीन उसकी मौत पर बहुत टूट जाता है और चिल्लाने लगता है। सब बच्चे क्रीडी की मौत पर रोने लगते हैं। क्वीन जब सबको रोते हुए देखता है तो सबको रिलैक्स करने के लिए क्रीडी की सिखाई गई प्रेयर पढ़ने को कहता है। बंकर का दरवाजा सील्ड होने की वजह से सब अंदर फंस जाते हैं। अगले दिन वैन जैन और एलेक्स कैसल पहुंचते हैं और बंकर का दरवाजा खोलते हैं। एलेक्स और क्वीन एक दूसरे को जिंदा देख के रिलैक्स फील करते हैं। सब लोग किसी सेफ जगह जाने के लिए निकलने लगते हैं, लेकिन क्वीन वैन जैन से कहता है वो मेल ड्रैगन को मारने लंदन जाएंगे, क्योंकि वो जानता है कि मेल ड्रैगन कहाँ रहता है। मेल ड्रैगन वही ड्रैगन है जिसे क्वीन ने चाइल्डहुड में टनल के होल में देखा था और वो अब भी वहीं रहता है। क्वीन सब लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी जेरेड को देते हुए एलेक्स और वैन जैन के साथ हेलीकॉप्टर पर लंदन पहुंचता है। लंदन पहुंचने पर वो बहुत सी फीमेल ड्रैगन्स को देखते हैं जो मेल ड्रैगन्स के आने पर भाग जाती हैं। क्वीन उन दोनों को ड्रैगन के टनल में ले जाता है, जहां वैन जैन एलेक्स और क्वीन को दो तीर दिखाते हुए बताता है इन तीरों पर बहुत शक्तिशाली बॉम्ब लगे हुए हैं, उन्हें ये तीर ड्रैगन के मुंह में फेंकने हैं। उसके पास सिर्फ दो ही तीर हैं, इसलिए उनके पास ड्रैगन को मारने के सिर्फ टू चांसेस हैं। वैन जैन क्वीन को उन्हें लीड करने के लिए कहता है। क्वीन कहता है वो ड्रैगन को दो तरफ से घेरेंगे और एलेक्स ड्रैगन को डिस्ट्रैक्ट करेगी। जैसे ही वो आग फेंकने लगेगा वो उसके मुंह में तीर फेंक देंगे। तभी वहाँ ड्रैगन आ जाता है। वैन जैन भागते हुए एक हाई टावर पर चढ़ जाता है और क्वीन एक बिल्डिंग के पीछे छुप जाता है, लेकिन उसका तीर भागते हुए कहीं गिर जाता है। एलेक्स वैन जैन के कहते ही ड्रैगन को डिस्ट्रैक्ट करना स्टार्ट करती है और वैन जैन ड्रैगन के करीब आते ही उस पे तीर चला देता है, लेकिन उसका निशाना चूक जाता है। वैन जैन अपने वेपन से ड्रैगन पर हमला करने के लिए जंप करता है, लेकिन ड्रैगन उसे खा लेता है। क्वीन और एलेक्स ड्रैगन से बचते हुए एक कॉर्नर में छुप जाते हैं। क्वीन एलेक्स को बताता है उसका तीर कहीं गिर गया था। तभी एलेक्स को एक ट्रक के नीचे वो तीर नजर आता है। वो क्वीन को तीर दिखाती है। क्वीन वो तीर पकड़ने जाता है और एलेक्स ड्रैगन पर फायरिंग करते हुए उसे डिस्ट्रैक्ट करने लगती है। ड्रैगन जैसे ही क्वीन के करीब आता है वो उसके मुंह में वो तीर फेंक देता है। एट लास्ट मेल ड्रैगन खत्म हो जाता है। लास्ट सीन में हम देखते हैं क्वीन एलेक्स और बाकी सबके साथ एक हिल पर रहता है। उन्होंने हिल पर एक रेडियो टावर लगाया हुआ है ताकि वो दुनिया के बाकी सर्वाइवर से कांटेक्ट कर सकें। उन्हें तीन माह से किसी ड्रैगन का निशान नहीं मिला, यानी खतरा अब टल चुका है। इसलिए क्वीन जेरेड को लीडर बना देता है और इसी सीन पे मूवी एंड हो जाती है। Thank you for watching.